प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि सुधार गृह की भूमिका में है प्रदेश की जेल। जेल बंदियों के मानसिक, धार्मिक व सामाजिक विकास पर है ध्यान। मुख्यमंत्री ने जिला नूंह में नवनिर्मित जिला कारागार का किया उद्घाटन। जेल अधिकारियों व कर्मचारियों के लिए की अनेक घोषणाएँ। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि प्रदेश की जेलों में बंदियों के मानसिक, धार्मिक व सामाजिक विकास पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है। जेल सुधार गृह के रूप में कार्य कर रही हैं और बंदियों के सुधार की तरफ सरकार का पूरा फोकस है। हरियाणा की जेलों में आध्यात्मिक या साधना केंद्र भी बनाए जाने का प्रावधान है ताकि वे मन की शांति व तनाव को दूर करने के लिए ध्यान लगा सकें। जेल सुधार गृह के रूप में बंदियों के आचरण, व्यवहार में परिवर्तन लाकर उन्हें समाज के लिए अच्छा नागरिक बनाने की दिशा में कार्य किया जा रहा है। जिला नूंह में नवनिर्मित जिला कारागार का उद्घाटन करने के बाद आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि हमें अपराध से घृणा करनी चाहिए, न कि अपराधी से। ऐसे में अपराधियों के सुधार के लिए जेल परिसर में बेहतर वातावरण बंदियों को दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जेलों में कैदियों की निरंतर काउंसलिंग प्रक्रिया की जा रही है तथा जेल से रिहा होने के बाद पुलिस विभाग बाद में भी उनकी काउंसलिंग करेंगे ताकि उनमें आपराधिक प्रवृत्ति पुनः न आए। उन्होंने जेल प्रशासन से कहा कि कैदियों को प्रताड़ित नहीं करना है, बल्कि उनके व्यक्तित्व विकास पर ध्यान देना चाहिए ताकि वे जेल से बाहर आकर अच्छे नागरिक के रूप में समाज में स्थापित हो सकें। अपराधी को भी सुधार का मौका मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि जेलों में बंदियों के शारीरिक विकास के लिए खेल मैदान भी तैयार किए जाएं। प्रदेश में अच्छी जेलें बनाई जा रही हैं और बंदियों को सभी जरूरी सुविधाएं उपलब्ध करवाई जा रही हैं। प्रदेश की बीसवीं जेल के रूप में शुरू हो रही जिला नूंह जेल परिसर में घोषणा की कि पुलिस विभाग की तर्ज पर जेल वार्डन के रूप में 18 साल की अच्छी सर्विस करने के बाद वार्डर को एक जयंती हेड वार्डर बनाया जाएगा। जेल अधीक्षकों को अन्य अधिकारियों की तर्ज पर सरकारी कार्य के लिए वाहन मुहैया कराए जाएंगे। जेल अधीक्षक व इससे उच्च पदों पर कार्यरत अधिकारियों को वर्दी भत्ता दिया जाएगा ताकि वे भी वर्दी में नजर आएं। इसी प्रकार जेल विभाग में भी पुलिस विभाग की तर्ज पर राष्ट्रपति मेडल के बाद नौकरी में सेवा विस्तार भी दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जेल विभाग में खाली पदों पर जल्द ही भर्ती की जाएंगी। जेल परिसर के शुभारंभ अवसर पर घोषणा की कि जेल में ड्यूटी देने वाले स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर्स को ग्रामीण क्षेत्र की ड्यूटी की अनिवार्यता नहीं रहेगी। जेल की सर्विस को ही ग्रामीण क्षेत्र की ड्यूटी के बराबर माना जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि परिस्थितियां किसी भी रूप से अपराध की ओर ले जा सकती हैं। ऐसे में सुधार का अवसर अपराधी के लिए बेहद जरूरी है। उन्होंने कहा कि जेल परिसर में धार्मिक प्रवचनों का समावेश करवाते हुए आपराधिक लोगों के मानसिक विकारों में बदलाव किया जा सकता है।
उन्होंने कहा कि धार्मिक प्रवचनों से ही अपराधी जीवन में बदलाव लाया जा सकता है। मुख्यमंत्री ने बताया कि नूंह के गांव सलम्बा में साढ़े उनतीस एकड़ पाँच कनाल में अड़सठ करोड़ रुपए की राशि से जिला कारागार बनाया गया है। जेल की सुरक्षा के लिए तीन बाउंड्री हैं। इसमें निगरानी के लिए अंदर छह वॉच टावर बनाए गए हैं। जेल में एक अस्पताल, लाइब्रेरी, कैंटीन, सुरक्षा के लिए अलग cell, admin block, control room, कैदियों के काम करने के लिए एक शेड बनाया गया है। इसमें कैदियों के लिए बारह बैरक हैं, जिनमें पांच बैरक पुरुष कैदियों व एक बैरक महिला कैदियों के लिए व कुछ अन्य बैरक बनाए गए हैं। जेल में बारह बैरक में कुल आठ सौ छियालीस कैदियों को रखा जा सकता है। इस जेल को हरियाणा पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन द्वारा बनाया गया है। जेल परिसर नूंह के शुभारंभ अवसर पर बिजली एवं जेल मंत्री रणजीत चौटाला ने कहा कि नूंह जिला में सभी जरूरी सुविधाओं से युक्त जेल बनाई गई है। हमारा प्रयास है कि जेलों में बंदियों की संख्या घटनी चाहिए। समाज में अच्छे नागरिक बने तथा अपराध से दूर रहेंगे तो निश्चित रूप से बंदियों की संख्या घटेगी। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल का दिल बहुत बड़ा है, जो निरंतर सिस्टम के सुधार की दिशा में काम कर रहे हैं। बंदियों के लिए अनेक सुविधाएं जेलों में दी जा रही हैं ताकि वे अच्छे नागरिक के रूप में बाहर आएं।
मित्रों, सबसे पहले तो आज 14 फरवरी है और आज पुलवामा के जो शहीद हुए थे वो आज ही के दिन हुए थे, तो मैं उन सब शहीदों को <coughs> श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ और निश्चित रूप से उनका जो बलिदान है वो देश की रक्षा सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण एक विषय रहा है। तो मैं उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ, उनके परिवार के लोगों को भी प्रभु से प्रार्थना करता हूँ कि उनको शक्ति प्रदान करें। आज यहाँ नूंह की जो जिला जेल है, जिला सुधार घर जिसको हम कह सकते हैं, इसका नए परिसर का और उद्घाटन ये हुआ है। और यहाँ की सब व्यवस्थाएं मैंने देखी हैं कि जेलों में जिस प्रकार की व्यवस्थाएं होनी चाहिए ताकि जो भी व्यक्ति कैदी बन के यहाँ आए उसको हर प्रकार की जो आवश्यक सुविधाएं हैं वो मिलनी चाहिए। आखिर वो भी समाज का एक नागरिक है, अपराधी हुआ, उसको एक सज़ा हुई, आ, लेकिन सज़ा होने के बाद उसकी जो मौलिक आवश्यकताएं हैं वो तो सबकी समान होती हैं, उनको मिलनी चाहिए। आ, उनके परिवार के लोगों का जो मिलने जुलने का जो सिस्टम है वो भी बहुत अच्छा बनाया गया है। अंदर मैंने देखा है तो उनके मनोरंजन के लिए भी कुछ व्यवस्थाएं, घूमने फिरने के लिए पार्क आदि की व्यवस्थाएं, एक हॉस्पिटल भी बनाया है और उनके रोज़गार के नाते से स्किलिंग का एक सेंटर है। इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी के जो सुविधाएं हैं, कोई पढ़ाई करना चाहता तो उसको वो भी दी गई हैं। तो ऐसे सब प्रकार की सुविधाएं मैंने एक सुझाव दिया है कि इसमें एक कोई आध्यात्मिक विकास के नाते से कोई एक विपास विपसना सेंटर या एक साधना केंद्र ऐसा भी कोई रखना चाहिए ताकि व्यक्ति कभी किसी अनजानेपन में किसी भी कारण से कोई गलती करके, अपराध करके कैदी बनता है तो उसको भी जीवन जीने का हर प्रकार का एक स्वस्थ आदमी कितना अधिकार जो होता है उसको भी होना चाहिए। तो आज इस प्रकार की सारी बातें की हैं। अभी दिन भर जेल विभाग हरियाणा की एक वर्कशॉप हमने रखी है जो सायंकाल चार बजे तक चलेगी। उसमें जो विभिन्न अधिकारी हैं उनकी ओर से कुछ विषय रखे जाएंगे और शाम को वो चार बजे समाप्त होगी। नूह में बहुत ज़्यादा आ रहा हूँ, बल्कि ये कहूँ तो हरियाणा के सब ज़िलों में जो मेरा जाने का क्रम रहा है उसमें नूह में भी पिछले सात साल में ये मेरा चौदहवां या पंद्रहवां दौरा है, पंद्रहवां दौरा है।
पंद्रह पंद्रह
प्राय प्राय साल में दो दौरे ये शायद मैंने किसी ज़िले में नहीं किए होंगे, लेकिन यहाँ की आवश्यकताओं को देखते हुए एक पिछड़ा ज़िला रहा है, लेकिन इस पिछड़े ज़िले में काफ़ी अब इंफ्रास्ट्रक्चर आते हम बहुत ठीक हो गए हैं, सड़कें सब ठीक हो गई हैं और लोगों के रहन सहन के बहुत से साधन वो ठीक हुए हैं, कृषि में आगे बढ़े हैं, एजुकेशन में आगे बढ़े हैं। तो भी आज ये एक एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, जैसे देश भर में 112 डिस्ट्रिक्ट हैं, उसमें से एक डिस्ट्रिक्ट ये भी है क्योंकि बहुत पिछड़ा हुआ था, इसलिए आगे बढ़ने में समय लगता है। तो इसमें खास करके शिक्षा है, स्वास्थ्य है, एग्रीकल्चर है, इन चीज़ों पर ध्यान देने की और आवश्यकता है, उसके लिए हम काम कर रहे हैं। पर्याप्त बढ़े हैं, खास करके जब ये एक्सप्रेस वे मुंबई का यहाँ से बना है वो तो बन ही रहा है, आप देख रहे हैं। तो जैसे वो बनेगा, क्योंकि यहाँ लोगों के आने का एक जो रुझान है वो भी चाहिए। अभी तक रुझान में जो कमी थी, मैं समझता हूँ कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर जितना बन रहा है, जितने हाईवेज़ बन रहे हैं, जितना के एम पी भी यहाँ से साथ से निकला इस ज़िले से होते हुए ही, तो ऐसे सब साधनों के कारण से अब इंडस्ट्री के लोगों की आने की इच्छा बनी है। अभी तक इंडस्ट्री ज़्यादातर गुड़गांव ज़िले की सीमा तक ही आके रुक जाते थे। अब जो एम एस एम ई या कुछ यहाँ के स्थानीय लोग भी इच्छा करने लगेंगे, वो इंडस्ट्री लगाएंगे। तो इस प्रकार का ये I am T का जो मामला है ये सारा अब आगे के समय में जल्दी पूरा हो जाएगा। मुझे जब जानकारी मिली कि जो जेल विभाग के कर्मचारी हैं वो भी आखिर हमारे जैसे बाकी कर्मचारी होते हैं उनके हिसाब से उनको भी सुविधाएं मिलनी चाहिए, क्योंकि वो भी एक जेल के परिसर में ही ज़्यादातर बंधे रहते हैं। जी कैदी भले नहीं होते लेकिन उनको भी उसी प्रकार का जीवन जीना पड़ता है। तो ऐसे उनकी जैसे जेल वार्डर्स की कुछ प्रमोशन का विषय वो नहीं होता था, उसको अठारह साल के बाद एक हमने नया पद के साथ उनको जोड़ा है। इनके पास जेल अधीक्षक है, उनके पास वाहन नहीं थे, उनको वाहन देने की बात हमने कही है। तो ऐसी कुछ सुविधाएं जो उनको आवश्यक थी वो हमने दी हैं।
आईटीएल की कंपनी आ रही आठ सौ करोड़ रुपए का काम शुरू हो गया जी।
वो, वो नूह जिले में ही पड़ता है।
जी
हाँ।
हाँ, तो आई हाँ रोज़ का में, में I T L की जो कंपनी आ रही है आठ सौ करोड़ रुपए, बहुत बड़ा, हाँ बहुत बड़ा, वो तो मुझे मालूम है कि उन्होंने ज़मीन हमसे मांगी थी, ज़मीन भी हमने दी है और उसका काम भी शुरू हो गया है और बहुत जल्दी उसमें बहुत हज़ारों की संख्या में और रोज़गार लोगों को, नौजवानों को मिलेगा।
नौ में जी रो, रोजगार में जी।
नहीं है कोई बीच में कुछ समय एक विवाद ये बना था, लेकिन दोनों पक्षों के लोगों से वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने बातचीत की है और बातचीत करने के बाद अब काफ़ी मामला ठीक हो गया। फिर भी अगर कोई किसी को कठिनाई होती है, उन सब कठिनाइयों को दूर करने के लिए प्रशासन अपने ढंग से काम करेगा।
ठीक है ठीक है ठीक है। Thank.
उसका एनालिसिस कर रहे हैं। केस जैसे कुछ कोर्ट केसेस हैं वो तो कोर्ट के हिसाब से होंगे, बाकी कोई शिकायत आएगी तो शिकायत के हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन को जो काम करना होगा पूरा करेगा।